नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं आज जिस विषय पर मैं चर्चा करने के लिए आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं वो विषय बेहद गंभीर है और अगर आप ज्योतिष में रुचि रखते हैं, ज्योतिष को सीखना और समझना चाहते हैं, तो ये विषय आपको अवश्य ही आत्मसात कर लेना चाहिए। विषय क्या है प्रिय दर्शकों? दशा और अंतर्दशा। आज जो सूत्र आपको बताने जा रहा हूं, जरा समझने का प्रयत्न करिए। इसे एक बेहद सरल उदाहरण से आपको समझाऊंगा और मैं समझता हूं कि आपको बहुत आसानी से विषय समझ में आ जाने वाला है। प्रिय दर्शकों, ज्योतिष के मर्मज्ञ कहते हैं कि दशा और अंतर्दशा नाथ की यदि हम बात करें तो दशानाथ से अधिक प्रभावशाली अंतर्दशानाथ होते हैं। कैसे, अभी मैं आपको आगे बताता हूं। अब इसी क्रम से जरा आगे बढ़ते चले जाइए। पहले क्या कहा, आप पहले जानते हैं दशा होती है, दशा के बाद अंतर्दशा, इसके बाद प्रत्यंतर दशा, सूक्ष्म दशा और प्राण दशा। प्रिय दर्शकों, ये थोड़ा सा जटिल है। एक आम व्यक्ति जो नित्य जन्म कुंडली अध्ययन इस कदर न करता हो कि अपने प्राण दशा को वो भली भांति समझ ले, हाँ इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि यदि आप अपने प्राण दशा के बारे में जानते हैं, सूक्ष्म दशा के बारे में जानते हैं, तो फिर आपको राशिफल सुनने की कोई आवश्यकता नहीं रह जाती। आप नित्य अपने सूक्ष्म दशा को देख लीजिए, प्राण दशा को देख लीजिए कि किस ग्रह की आज दशा किसको चल रही है, तो आपको भली भांति पता है। अंतर्दशा प्रत्यंतर दशा तक लोग समझते हैं। सूक्ष्म और प्राण, इसको थोड़ा अगर समझ लिया जाए, यानी ये दिन भर में भी बदल सकते हैं। जैसे मान लीजिए सूर्य की दशा हो, तो सूर्य की दशा में, चूंकि सूर्य की दशा ही टोटल छह वर्ष की होती है, तो उस अवस्था में शुक्र इत्यादि ग्रहों को छोड़ दें जिनकी दशा का समय बहुत ज्यादा होता है, शनि को छोड़ दें, तो जैसे मान लीजिए चंद्रमा का अंतर आए, मंगल का अंतर आए, तो संभवतः एक दिन में ही निकल जाएगा सूक्ष्म और प्राण दशा। तो ऐसी स्थिति में जातक के ऊपर इसी सूक्ष्म और प्राण दशा का विशेष प्रभाव होता है। लेकिन चूंकि मैंने जैसा कहा यह विषय थोड़ा जटिल है और एक आम व्यक्ति जो आम अपनी दिनचर्या में लगा हुआ हो उसके लिए तो थोड़ा ये कठिन ही है। सो ज्योतिष के मर्मज्ञ कहते हैं कि दशानाथ से कहीं ज्यादा अगर आप समझते हो तो अंतर्दशानाथ को समझिए, क्योंकि दशानाथ से अधिक प्रभावशाली अंतर्दशानाथ होते हैं। कैसे? ये कैसे हुआ? भाई दशानाथ सबसे ज्यादा प्रभावशाली होने चाहिए, क्योंकि जिनकी दशा चल रही है उन्हीं का प्रभाव विशेष होगा। अंतर्दशानाथ कैसे इतना ज्यादा प्रभावशाली हो सकते हैं? प्रिय दर्शकों, ये तो आप जानते हैं यत् पिंडे तत् ब्रह्मांडे। तो इस सूत्र को समझना है तो आपको एक छोटा सा उदाहरण समझना होगा। कैसे, आइए आपको बताता हूं। अब देखिए, मैंने पहले तो ये सूत्र आपको बता दिया कि दशानाथ से अधिक प्रभावशाली अंतर्दशानाथ होते हैं। अब कैसे होते हैं, इसी में कई सारे सवालों का आपको जवाब मिल जाएगा। अब मान लीजिए कि आप शहर में रहते हैं, लेकिन ज्यादातर लोग कहीं ना कहीं किसी ग्राम्य परिवेश से तो जुड़े ही हुए हैं ना, यानी गांव में भी पहले उनका घर था, अब शहर में आकर के रहने लगे हैं। बहुत वर्षों के पश्चात आप अपने गांव जाते हैं, गांव के घर में जाते हैं, तो सबसे पहले क्या करते हैं? जाएंगे तो उस घर की साफ सफाई करेंगे, इसी में आपका समय चला जाएगा। इसी को कहते हैं कि जब किसी ग्रह की दशा चलती है तो उस ग्रह की दशा में उस ग्रह का अंतर्दशा बहुत श्रेष्ठ परिणाम नहीं दे पाता। क्यों? क्योंकि जब घर, गांव के घर में आप जाएंगे तो पहले तो उस गांव घर की सफाई में ही आपका समय चला जाएगा, एक लंबा समय चला जाएगा, क्योंकि वर्षों के पश्चात आप आए हैं। कहीं मिट्टी पड़ी हुई है, कहीं जाले लगे हुए हैं, कहीं गंदगी है, कहीं धूल भरा है। अब इस सफाई में आपको समय लग जाएगा। तो जब किसी ग्रह की दशा होती है उस ग्रह का अंतर ठीक नहीं होता। उदाहरण आपने समझा। अब आगे बढ़िए। अब जब अब ये बात तो वही समझ पाएगा जो कभी अपने गांव गया होगा, न गया हो तो मैं आपको बता भी नहीं सकूंगा और शायद आप समझ भी ना पाएं। लेकिन अगर आप गांव गए हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। अब चूंकि जब आप अपने गांव वाले घर में गए हुए हैं तो अगल-बगल के लोगों के बीच कानाफूसी शुरू हो जाएगी, भाई वहां कोई आया है लग रहा है। कुछ पुराने परिचित इत्यादि निकल आएंगे जो आपके पिता को, आपके दादा को, संभवतः आपको भी जानते होंगे, तो वो आएंगे मिलने के लिए। आना जाना शुरू हो जाएगा लोगों का। कुछ लोग आपके पिता के बारे में पूछेंगे, कुछ लोग बताएंगे कि हम आपके दादाजी को जानते हैं, आपके पिताजी के साथ हम पढ़े हैं, हम आपके पिताजी के मित्र हैं, आपके दादाजी ने हमको पढ़ाया है, इत्यादि इत्यादि, सबके साथ जैसा होता है। अब ये चर्चा कुछ दिनों तक चलेगी। अच्छा, गौर करिएगा, ये कहानी हमारे जीवन की है। अब ये दशानाथ क्या समय चल रहा है, दशानाथ में अंतर्दशानाथ का समय, दशानाथ और अंतर्दशानाथ स्वयं दशानाथ ही हैं, यानी गुरु की दशा चल रही तो गुरु ही अंतर्दशा में चल रहे हैं। अब ये समय काल है जहां साफ सफाई जारी है, रोज अगल बगल के लोग आ रहे हैं, पूछताछ कर रहे हैं, लेकिन ये जो परिवर्तन हुआ है उसे बस समझने का वो प्रयत्न कर रहे हैं, आपसे मिल रहे हैं।
एकदम से कोई परिवर्तन अभी नहीं आया, लेकिन इतना होने लगा है, कुछ बदलाव सा महसूस हो रहा है, शत प्रतिशत नहीं। अब ये जो पड़ोसी हैं आपके गांव वाले, अब ये रोज रोज तो नहीं आएंगे, कुछ दिनों के बाद धीरे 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 अब पुराना सा होने लगेंगे आप। तत्पश्चात आपके घर में आपका शहर का बेटा जो संभवतः विदेश में रहता था या कहीं और रहता था, या आपका कोई रिश्तेदार या आपका कोई मित्र या आपका कोई तगादेदार चला आता है। अब ध्यान से सुनिएगा इन तीनों के फर्क को। बेटा आता है, मित्र आता है, कोई रिश्तेदार आता है। अब अगल बगल के लोगों में फिर कानाफूसी होगी कि फलाने के यहां लगता है कोई आया था। अब यही है अन्तर्दशा, ये जो है अन्तर्दशा। अब ध्यान से सुनिए, जब दशानाथ और अंतर्दशानाथ का आपने प्रभाव देखा तो दशानाथ और अंतर्दशानाथ आए। अब एक ही घर में उनको 16 वर्ष बिताना है। अब शहर वाले घर से लौट आए हैं, बुजुर्ग हो गए। चलिए मान लीजिए आजकल ज्यादातर लोग क्या करते हैं कि अब शहर में हमसे नहीं रहना, अब हमारा काम हो गया, हम जा रहे हैं गांव में रहेंगे। 16 वर्ष निवास करेंगे, 18 वर्ष निवास करेंगे या 20 वर्ष निवास करेंगे, 19 वर्ष निवास करेंगे। तो शुरुआती समय में तो साफ सफाई में ही उनका चला गया, गांव घर वालों से मिले थोड़ा। ये हमारे जीवन में यहाँ परिवर्तन होता है। जब ये दशा आई तो हम परिवर्तन महसूस करते हैं। इसके बाद हमारा कोई सगा संबंधी अब आए, क्योंकि अब हम रह रहे हैं तो कोई ना कोई आएगा। तो जब आएगा, कोई नहीं आएगा तो हलचल समाप्त हो जाएगी। ध्यान समझिएगा, अगर कोई नहीं आएगा, दशानाथ में अंतर्दशानाथ कुछ दिनों के कानाफूसी के बाद, हलचल के बाद सब कुछ सामान्य हो जाता है, सब कोई अपने अपने काम में लग जाता है। जान गए हैं कि लोग अब इनके यहाँ बाबा आए हैं, अब रहेंगे ये, या फलाने आए हैं रहेंगे अब। लेकिन अब वहीं पर जब शहर से कोई आता है, बेटा आया है, कोई रिश्तेदार आया है, तो फिर लोगों में कानाफूसी शुरू, अब चहल पहल शुरू हो जाएगा। अब ये अंतर आया है। प्रिय दर्शकों, अब जरा गौर करिए कि जब बाहर से कोई आया है तो कानाफूसी क्या होगी कि लगता है उनका बेटा आया है। अब लोग बेटे के बारे में जानने के लिए उत्सुक होंगे। अब ये परिवर्तन हमारे जीवन में होता है। मैं यहां बेटा, मित्र या रिश्तेदार कह रहा हूं, तो इसे बस यूं समझ लीजिए कि ये दशानाथ के मित्र हैं, दशानाथ के या लग्न के मित्र हैं, या दशानाथ से इनका संबंध षडाष्टक इत्यादि योगों वाला नहीं है, ऐसा संबंध बन रहा है। जैसे लाभ संबंध बना, लाभ संबंध किसको कहते हैं? तीसरे ग्यारहवें को कहते हैं। केंद्र संबंध किसको कहते हैं? तो 1 4 7 10 को कहते हैं इत्यादि। तो ऐसा संबंध बन रहा है। उस अवस्था में अब फिर से एक कानाफूसी शुरू हो जाएगी, लोग बात जानने लगेंगे। तो ये परिवर्तन कुछ दिन चला, फिर इसके बाद लड़का चला गया, इस परिवर्तन का प्रभाव भी हुआ, लोगों का फिर से घर में आना जाना शुरू हो गया, लोग जानने लगे, लोग आए, पूछने लगे, हाल जानना चाहा। फिर इसके पश्चात कुछ दिनों के बाद कोई रिश्तेदार आया, तब भी लोग आए, पूछे। अब यहां गौर करिएगा, अब जब लोग आ रहे हैं तो वो दशानाथ के बारे में नहीं पूछ रहे, यानी जो घर का मालिक है उससे ज्यादा जो आए हैं उनमें ज्यादा दिलचस्पी दिखा रहे हैं। ऐसा ही होता है कि जो बाहरी आया है, अगल बगल वालों की दिलचस्पी किसमें होगी? जो बाहरी आया है उसमें।
यही है वो सूत्र जो कहता है कि दशानाथ के प्रभाव से अधिक प्रभावशाली अंतर्दशानाथ हो जाते हैं, क्योंकि वहां दशानाथ तो आए हुए हैं लेकिन वो रुके हुए हैं, लगातार वहीं टिके हुए हैं। सो अब लोग बाग उनके बारे में ज्यादा जानकारी लेने की अपेक्षा जो बाकी के लोग आ रहे हैं उनके बारे में जानकारी लेंगे। अब इसी बीच कोई तगादेदार आ गया, खूब हो हल्ला हुआ। अब अगल बगल के लोगों में फिर कानाफूसी हुई, लगता है फलाने के यहाँ कोई आया था, बड़ा हल्ला मचा हुआ था। अब ये हल्ला मचाने वाला कौन था? तो यही था वो जो दशानाथ के साथ तात्कालिक शत्रुता रखता है, या नैसर्गिक उसका शत्रु है, या जन्म कुंडली में षडाष्टक योग बनाए हुए है। प्रिय दर्शकों, आशा करता हूं दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर, अच्छा इतना जब आप समझ जाएंगे, मैंने क्या कहा कि ज्योतिष के मर्मज्ञ कहते हैं भाई आप सूक्ष्म और प्राण तक जाएंगे तो थोड़ा जटिल हो जाएगा, अगर आपको समझ में आता हो, क्योंकि उसमें क्या देखना होता है, हम दशानाथ को देखेंगे, दशानाथ कौन है, क्या दशानाथ हमारे लिए कारक ग्रह हैं, क्या हमारी कुंडली में उनका स्थान बहुत अच्छा है, तो उस अवस्था में दशानाथ हमारे लिए तो एक मोटी सी बात हो गई, अच्छा समय होगा, मोटी सी बात हो गई, अच्छा समय होगा। एक उदाहरण से समझिए कि भाग्येश गुरु की दशा चल रही है, तो मोटा उदाहरण क्या हुआ कि गुरु की दशा भाई आपके जीवन काल में आ रही है तो ये सर्वश्रेष्ठतम दशा होगी। अब गुरु की दशा में गुरु का अंतर क्यों बहुत अच्छा प्रभाव नहीं समझ में आया? क्योंकि गुरु जब आएंगे तो साफ सफाई में लगे रहेंगे, और जब गुरु में गुरु का अंतर चलता रहेगा तो अपने साफ सफाई में लगे रहेंगे तो पता ही नहीं चलेगा। लोग बाग कुछ दिनों तक जानकारी लेंगे, इसके बाद अपने अपने काम में लग जाएंगे, फिर उसमें परिवर्तन होगा, फिर उसमें परिवर्तन होगा, गुरु में बाकी के ग्रहों का अंतर आना शुरू होगा, शनिदेव आएंगे। अब जरा समझिए, अब ये तय होगा कि शनिदेव, उदाहरण से समझे कि लग्नेश के मित्र हैं या देवगुरु बृहस्पति के साथ शनिदेव का नवम पंचम योग है, लाभ संबंध है, लाभ त्रिकोण का संबंध है, नहीं तीसरे ग्यारहवें का संबंध है, तो समझ लीजिए कोई रिश्तेदार आए हुए हैं, ये कोई रिश्तेदार आए हुए हैं, अच्छा रहने वाला है सब कुछ। लोग बाग जानेंगे, ये भी जब तक आएंगे खूब बढ़िया रहेगा, घूम फिर चलेगा, अगल बगल जाएंगे, मिलेंगे, गहमा गहमी रहेगी। अब इसी बीच कोई तगादेदार आ जाएगा। ये तगादेदार कौन है भाई? तो गुरु में राहु आ गए हैं, कुंडली में इनका संबंध भी षडाष्टक योग का बना हुआ है, संभवतः ये लग्नेश के भी मित्र नहीं क्योंकि मेष लग्न की कुंडली है। उस अवस्था में फिर परेशानी आई हुई है, हल्ला मचा हुआ है, अगल बगल के लोगों को भी पता चला कि उनके घर में आज लड़ाई झगड़ा हुआ है। इससे सरल उदाहरण आपको कोई दशा अंतर्दशा नहीं समझा सकता। अब अगर आप थोड़ा ज्योतिष में रुचि रखते हैं, मैंने जैसा कहा कि उन लोगों के लिए इतना ही काफी है जो एक आम जन्म कुंडली से अपने लिए बस समझना चाहते हैं। आप इस सूत्र को प्रत्यंतर तक भी लागू कर सकते हैं, इसके बाद थोड़ा सा आपके लिए जटिल हो जाएगा। अब आप इतना ही रख करके अपने को समझ लीजिए।
लेकिन अगर आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है, आप जन्म कुंडली का अध्ययन भी करते हैं, तो आपको इसी सूत्र को, क्योंकि एक ही सूत्र है, मूल सूत्र इतना ही, मैंने तो एक कहानी बना करके आपको उदाहरण दिया है, मूल सूत्र यही है कि दशानाथ बलि नहीं होता, अंतर्दशानाथ प्रत्यंतर दशानाथ बलि होते हैं। मूल सूत्र यह है, मैंने कहानी से आपको इसको समझा दिया। आप चाहें तो प्राण और सूक्ष्म और प्राण पर भी इसे लागू करके फलादेश को और सटीक और सूक्ष्म कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं नौ वर्ष आप और अच्छे से मना रहे होंगे। इजाजत दीजिए, नमस्कार।